नमस्कार जहेंदर स्वाच करते उन सुझी अब्यारतियों कर से इबासिष भी सेट के कुच में जो अभ्यारती बिहारती दुहरोगा pre-exams की त्यारीच कर रहे थ्यारीक करे हैं었습니다 आज और प्रिक्टिस नमस्कार नमस्कार छैंदर दोश्तो सहा करते हैं हुँ सॉइन इसका पीडियाप आपको टेलिग्राम पे मिलेंगे वहां से डाउनलोड कर सकते हैं और इसके अलाबा बिहारदर का प्री एक्जाम्स के लिए विद्या सागर का भी प्रैक्टिस सेट शुरू किया गया है जो गुरू रहमान सार का प्रैक्टिस सेट है अगर उसे सोल्प नह राइट आंसर करेंगे आप सभी चैंद्रियान टू के रूबर को क्या नाम दिया गया है प्रज्यान दिया गया है से बिल्कुल राइट आंसर हैंगे याद रखिगा आप सभी कोईसमा टू दिखिए हाली में किस भारती होकी खिलाड़ी को अंतराश्टी होकी महासंग का सबस्रेश्ट खिलाड़ी का पुरुसकार दिया गया है तो यह पुरुसकार किसे मिला है चले कोईसमा टू के लिए राइट आंसर करेंगे आप सभी तो यह पुरुसकार दिया गया है मनपृत सिंग को सी बिल भी करेक्ट आंसर नेस्ट कोईसन करते हैं राष्टे भरती ए पहसाओं में इसे आयुजित की जाएगी सी सोरी ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगे अपना नेक्ट कोस्टन के कोस्टन फोर पांचीव बर्ग के निमलेखित तत्वों में से कौन सा सबर्दिक छारिय आउकसाइड बनाता है बिल्कुल राइट आंसर जाएगे बिल्कुल राइट आंसर जाएगे बनाता है चले नेक्ट कोस्टन के कोस्टन फाइफ करते हैं निमलेखित में से कौन सा योगिक है इन में से कौन सा एक योगिक है चले कोस्टन फाइफ के लिए राइट आंसर के नहींगे आप सभी ए बि सभी लाइक जरू करेंगे आप सभी आते हैं कलास में लाइक करके नहीं जाते हैं ये बहुत गलत करते हैं आप सभी तो एक लाइक जरू किजे इतना मैनत करते हैं आप सभी के लिए डेली आपको प्रैक्टिस सेट करवाते हैं तो आप सभी इसे लाइक जरू किजे और अपन आपना स्कूर देख सकते कितने स्कूर कर पारें आप सभी उसी में और आप सभी daily दिखिए हर practice sett को लगाते हैं और हर practice स ebenfalls आप सुची दू को समयित किजिए और इनके नीचे कूटों से सही उत्तर का चेयन किजिए और जलधी आप सबी के लिए जो कि topic by class ला देंगे जिसमें कि history complete करेंगे उसके बाद geography को तब उसके बाद जो कि politics को complete करेंगे तब economics को complete करेंगे उसके बाद जो कि जो और subject है उसे भी complete करते जाएंगे हम सबी जिससे कि आपका त्यारी बहतर तरीके से हो जाएगा तो अगर इससे सम्मिलित करेंगे तो इसके right answer option में भी जाएंगे 2, 4, 5, 1 हो जाएंगी मतलब कि चांदी, ag, sona, au, para, hg, cisa, pb जबकि sn जो होता है वो teen का होता है sn तो इसका भी बिल्कुल right answer हो जाएंगी next question यो question में 7 मानव सम्मू सम्मन्दी थे d बिल्कुल right answer हैंगे या phylum कौन data के अंतरगत class में मिलियाद से सम्मन्दी थे d बिल्कुल अपना right answer हो जाएंगे next question के question में 8 करते ही question में 8 के लिए right answer की जिगा question में 8 देखें क्या question बोल रहे है निमलिकित में से कौन सी बिमारी मच्छरों दवरा नहीं फैलती है right answer जागे निद्रालू व्याधरी यह मत्चर से फैलने वाली बिमारी नहीं है जबकि यह किस से फैलते हैं trepinosuma proto-जोवा से फैलते हैं, लिख दे ते trepinosuma proto-जोवा से फैलते हैं यह next question देखें जबकि आपका जो थे डेंगो जोवार phylereasis और malariae से भी जो की मच्छर से फैलने बाली बीमारी गे next question question 9 question 9 question ये बन रहे हैं कि भारत में मानक समय उस मानक या मियोत्तो रेखा के अधार पर नियत किया जाता है जो गुजरती है तो ये कहां से गुजरती है इलाहाबाद से होकर गुजरती है इलाहाबाद के निकट मिर्जापूर से होकर गुजरती है बारत का मानक समय क्या है साड़े बिरास्टी डिगरी पूर्वदे सांतर है साड़े बिरास्टी डिगरी पूर्वदे सांतर लिग देते हैं साड़े बिरास्टी डिगरी पूर्वदे सांतर है आगे हैं अपना मानक समय ग्रीन बिच से साड़े पांच गंटा आगे हैं नोट किजिग आप सभी नैस्ट कोश्ण कोश्ण में टेन भू परपटी के अंदर सेल मुल की घानी भवन से बनती है बिल्कुल राइट आंसर जांगे पतालिय चट्टाने बनती है नैस्ट कोश्ण कोश्ण में 11 के लिए राइट आंसर करेंगे आप सभी कपासी बर्सा में गों से गिरने वाली बर्ब की दिरिट गोलियों को कहते हैं तो इसे कहा जाता है ओला कहा जाता है सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे ओला कहा जाता है नेस्ट कोईशन करते हैं कोईशन में 12 इसकीन पे हैं कोईशन में 12 ये बन्दे अपना कि अरब सागर और फारस की खाड़ी जोड़ते हैं भी बिल्कुल राइट आंसर जाएंगे हर्मुज जलडुमरी मद अरब सागर और फारस की खाड़ी को जोड़ते हैं बिल्कुल भी राइट आंसर हो जाएंगी पाक, जल्डुबरी मद, अरब, सागर और बंगाल की खाड़ी को जोड़ते ही नेक्ट कोशन देखें, कोशन में 13 निमलेकित में से कौन सा अस्थान का दैनिक तापांतर उचतर होता है ये बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे दिल्ली का नेक्ट कोशन देखें, कोड़ी यट्टन से सम्मनित कत्रों पर विचार करें से बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे दोनों यूनेसकों ने इसे एक उद्रिष्ट औमुरित विजासत की रूप में मानता दिये बिल्कुल सही है ये दर्सकों द्वारा बताई गई कहानी पर पूरी तरह निर्भर है बिल्कुल सही है से बिल्कुल अपना राइट आंसर हो जाएंगे नेक्ट कोशन दिके कोशन मर टूएल दो विजाल भू छेतरों को जोड़ने वाला अत्यंत सकर्निय भू भाग कहलाता है तो इस भू भाग को कहते हैं अस्थल सहीूजग कहते हैं दी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे अस्थल सहीूजग कहते हैं इसे नेक्ट कोशन के कोशन के लिए आप सभी बलित परवतों के बनने का कारण था तो डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे चैतीस संपीडल बल के कारण बलित परवत बने थे डी बिल्कुल अपना राइट आंसर हो जाएंगे next question दिखे यह question गनीच से question किजिए आपसी बनाने का right answer बताते हैं आप सभी को इसका right answer जो का option number D हो जाएंगे 60 km परती आवर हो जाएंगे next question के हर्षबर्धन को प्राजित किया था किसने D बिल्कुल right answer हो जाएंगे pull question दूतिये ने हर्षबर्धन को प्राजित किया था नर्मदा नदी के तटपर next question question 19 question 19 ये बन रहे अपना कि दिल्ली संतलत का सासक जो दिल्ली से अपनी राजदानी एक ऐसे सहर ले गया जिसके बाद आगरा के नाम से जाना गया वे संतलत सासक कौन थी तो भी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे सिकंदर लोहुदी ने सिकंदर लोहुदी ने आगरा के अस्थापना की थी 1504 इसवी में और इसने 1506 इसवी में आगरा कुराजधानी बन बाया था और सिकंदर लोहुदी जो दे ये लोधी बंस के महान सा सकती next question के home rule link की अस्थापना कब हुई तो इसके अस्थापना हुई थी पर्थम 20 यूद के समय में भी बिल्कल right answer हो जाएंगी home rule के अस्थापना उन्हें सो स्वल्ल में हुई थी और इसके जनक जो माने जाते हैं पूने में home rule की अस्थापना बालगंगादर तिलाग ने किया था जबकि मदरास में home rule की अस्थापना एनी बेसिनेट ने किया था next question के question 21 बारते से विधान की दसभी अनुसूची सम्बंदी थे किस से चले question 21 के लिए right answer करेंगे आप सभी तो ये किस सम्बंदी थे दल बदल बिरोधी अधिनियम से सम्बंदी थे डी बिलकुल अपना right answer हो जाएंगे अगर बात करेंगे भी दसभी अनुसूची के बारे में तो ये जोड़ा गया था बाबनमा सभीधान संसोधन 1985 के तहत लिए देते हैं ये बिलकुल right answer जाएंगे भारतिये प्रोधोगी की संस्थान हैदराबाद ने की है ये will be right answer नेश्ट करते कोश्मेंट 23 निमलेकित में से कौन सा देश 2022 AFC महला Asian Cup की मेजबानी करेगा से बिलकुल right answer हो जाएंगे भारत देश का नेश्ट कोश्मेंट 24 कौन भारतिय राष्टी ये बिज्ञान अकादमी की पहली महला अध्यक्ष बनी चले कोश्मेंट 24 के लिए right answer करेंगे ये कौन बने थे चंद्रीमा साब बने थे डि बिलकुल right answer हो जाएंगे नेश्ट कोश्मेंट 25 पाकिस्तान के मुझाहिर है ये right answer हो जाएंगे भारत के परवासी मुसलिव है नेश्ट कोश्मेंट 26 ये गनित से हैं और इसका right answer option नमर भी हो जाएंगे फाइब हो जाएंगे नेश्ट कोश्मेंट 27 बैगनी रंग के परकास कित रंग लंबाई है तो इसके लंबाई जो होती है वा 0.4 macron होती है भी बिलकुल right answer हो जाएंगे अपना नेश्ट करते कोश्में 28 28 नमर कोश्में ये बन रहे अपना कि जब एक साबुन के बुलबुले को अविसित किया जाता है तो इसकी तरिज्जा बढ़ जाती है ये right answer हो जाएंगे इसकी तरिज्जा बढ़ जाती है नोट करेंगे आप सभी नेश्ट कोश्में 29 निमले कित में से कौन पंच महायग्यों में नहीं है सी right answer हो जाएंगे पिसाच यग नहीं है जबकि पित्री यग, देव यग, भुत, वाप यग ये सभी पंच महायगों में सामिल है नेश्ट कोश्म करते हैं कोश्म में 13 कोश्म में 13 ये बन रहे हैं कि किस परमार राजा ने स्वर्न मुद्रा का परचलन किया था तो डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे उतियादी निक्या था स्वर्न मुद्रा का पर्चलन डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगे नेक्ट कोर्षिन के कोर्षिन में 31 राजा साहू का पर्थम पेशवा कौन था चले कोर्षिन में 31 के लिए राइट आंसर करेंगे आप से भी राजा साहू का पेशवा कौन था तो पर्थम पेश्वा कौन था बालाजी विश्वनाथ ए विल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे बालाजी विश्वनाथ बालाजी विश्वनाथ ने 1700 कब 1799 में माराठा में अर्थविवस्ता सुचना लाने का भी परियास किया था याद रखी का आप सभी कोशन पूछी जा तो ये एक्ट का नाम है पिट्स इंडिया एक्ट ये बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे नेक्ट कोशन थे कोशन में 33 सुभास चंद्र बोश ने 1943 में अजाध हिंदु फोज की कमान किस देश में संभाली तो ये संभाली थी सिंगापूर देश में सी बिल्कुल 1930 को स्वसंतरता दिवस की रूप में मनाने का निरने कॉंग्रेस की किस अधिवेशन में लिया गया था डे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे लहोर अधिवेशन में कॉंग्रेस का लहर एदिविशन जो हुआ था यह 1929 में हुआ था दिसंबर 1929 में हुआ था और इसमें अद्धर्ग चुज़ थे वो पंडिज भाला लेहरू थे नेश्ट को सिंदिके निमलेकित में से कौन सा युग्म सुमिलित नहीं है सर्वेंड ओप इंडिया स्वसाइटी कुपाल क्रिष्ण गोखले उनेश्स तो पांच बिलकुल चाहिए राम क्रिष्ण मर्श श्वामी बिविकानन्त अठर्श सतासी बिलकुल चाहिए क्योंकि पूना सार्वजनिक सभा के संस्थापक जो थे वह फिरोज सा महता नहीं बिलकि एमजी रानाडे पूना सार्वजनिक सभा के संस्थापक थे नेश्ट कोशन देखे कोशन में 30 से 1 से पांच सागरों का परदेश किसे कहा जाता है बिलकुल राइट आंसर जांगे दक्षिन पूर्वे एसिया को पांच सागरों का परदेश भी कहा जाता है नेश्ट कोशन देखे कोशन में 37 निमले कित में से संसथ की वितिय सिमिती कौन कौन सी है इन में से संसथ की वितिय सिमिती कौन कौन सी है एक दो तीन लेखा सिमिती लोक लेखा सिमिती परंकलन सिमिती सरकारी उपकरम सिमिती तीनों बिलकुल सही हैं ये संसत की विधिये सिमिती हैं नेश्ट कोशन के कोशन में 38 बारत के राष्टपती के चुनों के संबंद में निमलेखित में से कौन सा कथन सही हैं सी बिलकुल राइट आंसर हो जाएंगे भारतिय से विधान का अनुच्छेद अनुच्छेद कर जिए इसके पच्छपन में राष्टपती के चुनों की रीती परिकिरिया है बिलकुल सही है राष्टपती के चुनों में कौन-कौन भाग लेते हैं राज और लोग सभा के निर्वाची सदस से पलस बिधान सभा के निर्वाची सदस से पलस में केंद्र सासित परदेश के निर्वाची सदस से भाग लेते हैं इसमें राष्टपती का जो चुनों होता है वो अनुच्छेद 54 के तहत होता है याद रखी कि आप सभी एक जम सो पूछ जाते कोईश्चन कोईश्चन में 39 करते हैं बद्रिनाथ किस नदी के तड़ पर बसा है अगर बात करें हम सभी बद्रिनाथ के बारे में तो ये अलखनंदा नदी के तड़ पर बसा हुआ है अगर कुछ नदी और नगर के बारे में बात करें तो बद्रिनाथ अलखनंदा नदी के तड़ पर लखनो जो बसा है वह गो मती नदी के तड़ पर है और कटक जो है वह महा नदी के तड़ पर है अहम्दाबाद सावर मती तड़ पर है अयोध्या जोएकी सर्यू नदी के तड़पर है लुध्याना आपका संतलज नदी के तड़पर और जमसेतपूर शुर ने रेखा नदी के तड़पर है तो यह question एक जाउंस पूछ जाते हैं इसलिए आपको बता दिए Next question दिखे तों बोलो अस्तला कृती का निर्वान किस परिक्रम द्वारा होता है से बिल्कुल राइट आंसर जेंगे सागर ये परिक्रम द्वारा होता है Next question दिखे द अफिर की संका सबसे बड़ा बंदरगा कौन सा है तो इसका सबसे बड़ा बंदरगा जो है Cape Town ये राइट आंसर जेंगे द अफिर की संका सबसे बड़ा बंदरगा के टाउन है Next question दिखे Question मर 42 Cockpit of Europe किस देश को कहा जाता है से बिल्कुल राइट आंसर जेंगे Belgium को Cockpit of Europe के भी नाम से जाना जाता है Australia को 85 भूमी के नाम से जाना जाता है Next question दिखे Question मर 43 किस बैंक के लिए भारतियरी जब बैंक ने 50,000 कुरूर रूप्य ही तू Special Liquidity Window का विस्तार किया है D. Right आंसर जेंगे Yes, बैंक की ने किया है D. बिल्कुल correct आंसर जेंगे याद रखीगा आप सबी Next question दिखे किसे गांधी Peace Foundation नेपाल द्वारा गांधी नोबेल सांती पुरूसकार 2020 से समानित किये जाने की घोशना की है B. बिल्कुल right आंसर जेंगे Dr. कनेया तृपाठी ने Next question के निमलेकित में से कार्बोनिक योगी खें A. Right आंसर जेंगे Chloroform ये कार्बोनिक योगी खें Next question देखे Question 46 Quarch घड़िया किस सिधांतर के अनुसार कारिक करती है Question 46 के लिए right answer की जेंगे आप सभी तो ये जो सिधांत पर कारिक करती है दाब विद्दूत परभाव किस सिधांत पर कारिक करती है दी बिल्कुल अपना right answer हो जाएंगे Next question 47 पाकिस्तान, चीन और अजाद कस्मीर के बीच 1124 मेगाबाट की कोहाला हाइड्रो पाबर पर्योजना का निर्मार हेतू तिरी पक्षिय पाबर खरीद समझोते पर हस्ता अक्षर किया या पर्योजना किस नदी पर निर्मित है तो ये पर्योजना जो निर्मित है बकिस नदी पर है जेलम नदी पर है बिल्कुल right answer हो जाएंगे जेलम नदी पर Next question is question 48 पाधे के portion के लिए 16 तत्व अवस्चक होते है निर्मित में से कौन सा तत्व पाधब पोशल के लिए अवस्चक नहीं है चले answer के जिगा इन में से कौन सा पाधब तत्व के लिए अवस्चक नहीं है C कोबाल्ट अवस्चक नहीं है कोबाल्ट जो पाए जाते हैं वह vitamin B12 में पाए जाते हैं Next question के पाधे मिरिदा से भोजन पर याए किस अबस्था में प्राप्त करते ही तो यह प्राप्त करते ही विलियर अबस्था में एक राइट आंसर हो जाएंगे